आज हम बनाएंगे restaurant style kadai paneer, जो कि खाने में बहुत अमेजिंग लगता है और इसे बनाना भी बेहद आसान है। और जो इसका मसाला है बहुत ही चटपटा और मज़ेदार लगता है खाने में। साथ ही में जो इसका मसाला है वो भी हम घर पे बनाएंगे, जिसे कि आप छः महीने तक स्टोर भी कर सकते हैं। और इस मसाले से आपका कढ़ाई पनीर हर बार एकदम परफेक्ट बनेगा, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Juhi और स्वागत करती हूं आप सभी का अपने चैनल aayansh kitchen में। तो चलिए आज की बहुत ही सिंपल और मज़ेदार सी recipe बनाना शुरू करते हैं।
restaurant style kadai paneer बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई पनीर का मसाला तैयार करेंगे। तो उसके लिए एक पैन में डालेंगे एक बड़े चम्मच साबुत सूखा धनिया, साथ ही में एक छोटी चम्मच जीरा, एक चौथाई छोटी चम्मच सौंफ, दो छोटी इलायची जिसे कि हम हरी इलायची भी बोलते हैं, और एक बड़ी इलायची यानी काली इलायची, आधा इंच दालचीनी का टुकड़ा, चार से पाँच काजू। आप यहाँ पे एक छोटी चम्मच सफ़ेद तिल का भी यूज़ कर सकते हैं, और दो साबुत सूखी कश्मीरी लाल मिर्च। आप इसकी जगह एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर अभी नहीं डालना है, गैस बंद करने के बाद आप डाल सकते हैं। तो अगर आप मिर्च ले रहे हैं तब तो अभी डाल दीजिएगा, लेकिन अगर आप पाउडर का यूज़ कर रहे हैं तो गैस बंद करने के बाद डाल के बस दस सेकेंड तक इसे पकाना होगा। तो यहाँ पे सभी मसालों को दो से तीन मिनट तक मैंने लो फ्लेम पे ड्राई रोस्ट कर लिया है। अब हम इसे डालेंगे ग्राइंडिंग जार में और इसे दरदरा हम पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे मसाले को ग्राइंडिंग जार में डाल दिया है। अब हम इसका ढक्कन लगा के इसका दरदरा पाउडर बना लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका मैंने पाउडर बना लिया है और एकदम फाइन पाउडर नहीं है, थोड़ा सा दरदरा है, तो बस ऐसा ही होना चाहिए। तो ये हमारा Homemadeकढ़ाई पनीर मसाला बन के तैयार है। आप इसे फ्रिज में रख के छः महीने तक स्टोर भी कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। और जब भी आपको कढ़ाई पनीर बनाना हो आप इसे यूज़ करिए। अब हम गैस पर रखेंगे एक कढ़ाई और इसमें डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल, साथ ही में एक कप हम बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। आप प्याज को रफली भी काट सकते हैं। और जैसे ही प्याज लाइट ब्राउन कलर के हो जाएंगे ना, हम इसमें बाकी की चीज़ें डालेंगे। तो यहाँ पे प्याज हल्का सा भून के आप देख सकते हैं कलर चेंज हो गया है। तो हम इसमें डाल देंगे एक बड़े चम्मच अदरक लहसुन को ग्रेट करके, आप इसका पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक बड़े चम्मच इसे डालना है और इसे भी हम पका लेंगे एक मिनट तक। तो ऐसे ही कंटिन्यू चलाते हुए एक मिनट तक पका लें। अब हम इसमें डालेंगे दो बारीक कटा हुआ टमाटर। आप टमाटर को थोड़े से बड़े पीसेस में भी कट कर सकते हैं। और साथ ही में नमक डाल देंगे एक छोटी चम्मच। नमक हम बाद में भी डालेंगे, तो बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालना है यहाँ पे। और नमक डालने के बाद हम टमाटर को सॉफ्ट होने तक पकाएंगे, तो इसे कवर कर दें और दो से तीन मिनट तक इसे लो फ्लेम पे पकने दें। और दो से तीन मिनट बाद हम इसे चेक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। बस हम इसे थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। तो हम गैस को बंद कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने गैस को बंद कर दिया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज टमाटर सभी चीज़ें अच्छे से पक गए हैं। अब हम क्या करेंगे, ग्राइंडिंग जार लेंगे। तो जिसमें मैंने कढ़ाई पनीर का मसाला बनाया था ना, ग्राइंड किया था, उसी में मैं इसे ट्रांसफ़र कर रही हूँ। और इसे थोड़ा सा ठंडा हो जाने के बाद ग्राइंड करेंगे। एक चुटकी रेड food कलर डाल देंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है और food कलर ऑप्शनल है, बट इससे अच्छा कलर आता है रेस्टोरेंट वाला।
और यहाँ पे मैंने एक शिमला मिर्च को ट्रायंगल शेप में कट किया है, दो प्याज के पेटल्स को लिया है और एक टमाटर को भी ट्रायंगल शेप में कट किया है, उसके बीज को हटा के तीन हरी मिर्च को मैंने बीज से कट किया है। और यहाँ पे मैंने 250 ग्राम पनीर को भी ट्रायंगल शेप में कट कर लिया है। आप अपनी पसंद अकॉर्डिंग सब्जियों को कट कर सकते हैं। अब हम एक तवा लेंगे या फिर आप कोई भी कढ़ाई ले सकते हैं। जैसे ही तवा गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच देसी घी और इसे सब तरफ फैला लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे शिमला मिर्च और प्याज। इसे आधे मिनट तक हम टॉस कर लेंगे। हाई फ्लेम पे ही सब्जियों को टॉस करना है, जिससे सब्जियाँ थोड़ा सा क्रंची क्रंची सा रहे, जो कि खाने में बहुत अच्छा लगता है। फिर हम टमाटर डाल देंगे और हरी मिर्च भी डाल देंगे। इसे भी 10 से 15 सेकंड साथ ही में हम टॉस कर लेंगे। फिर पनीर डाल देंगे, इसे भी अच्छे से मिक्स करते हुए टॉस करेंगे। आप चाहे तो इसे कढ़ाई में कर सकते हैं, तवा थोड़ा सा छोटा पड़ रहा था मुझे चलाने में। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम इस पर डालेंगे थोड़ा सा नमक, एक चौथाई छोटी चम्मच के करीब, और एक से डेढ़ चम्मच हम यहाँ पे कढ़ाई पनीर मसाला डाल देंगे, जो कि हमने घर पे बनाया है। और इसे हम एक मिनट तक सभी चीज़ों को साथ में पका लेंगे। तो इससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है कढ़ाई पनीर में। आप इसे इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा। यहाँ पे मैंने सब्जियों को अच्छे से टॉस कर लिया है। ये बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं और आप देख सकते हैं कितना कलरफुल लग रहा है। सब्जियों को हम साइड में रखेंगे और गैस पर रखेंगे एक कढ़ाई। इसमें डालेंगे दो छोटी चम्मच रिफाइंड ऑयल और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा ना, इसमें प्याज और टमाटर का जो पेस्ट बना के रखे थे वो डाल देंगे। और प्याज और टमाटर पहले से ही पके हुए हैं तो ज़्यादा इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है। इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। और फिर हम ग्राइंडिंग जार में एक चौथाई कप के करीब पानी डाल के इसे अच्छे से क्लीन करके इसमें डाल देंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए थोड़ा सा पका लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं पानी जो है ना वो सूख गई है। जैसे ही पानी अच्छे से सूख जाए ना, हम इसमें सारी सब्जियाँ डाल देंगे और इसे लो फ्लेम पे एक से दो मिनट तक पकाएंगे, जिससे कि सभी चीज़ें अच्छे से आपस में मिलजुल जाएं और बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आ जाए। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से मिक्स करते हुए एक से दो मिनट तक पका लिया है। आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा कलर आया है, बहुत ही अच्छा लगता है देखने में और खाने में तो उससे भी ज़्यादा अच्छा लगता है। अब हम इसमें डालेंगे एक कप के करीब पानी और इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पे आप पानी अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा। तो यहाँ पे पानी डालने के बाद इसे मिक्स कर ले, उसके बाद इसे कवर करके पकाएंगे जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाता। यहाँ पे उबाल आ गया है और अब पानी भी थोड़ा सा पहले से कम हो गया है, तो इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। तो दो बड़े चम्मच के करीब कढ़ाई पनीर मसाला डाल दें और एक चौथाई छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला और एक छोटी चम्मच इसमें कसूरी मेथी डाल दें और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। एक बड़े चम्मच के करीब हम घर की मलाई भी डाल देंगे, ताज़ी मलाई होनी चाहिए। आप यहाँ पे फ्रेश क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं और इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है, बहुत ही अच्छा लगता है देखने में और खाने में भी। और लास्ट में हम इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच के करीब चीनी और इसे अच्छे से मिला लेंगे।
सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम बाकी की चीज़ें थोड़ा थोड़ा डाल देंगे। तो यहाँ पे एक चुटकी गरम मसाला, एक चुटकी कढ़ाई पनीर मसाला और एक चुटकी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल के इसे अच्छे से मिला लेंगे। इस टाइम पे ये सब मसाले डालने से ना बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। और सभी चीज़ें डालने के बाद गैस को तुरंत बंद कर देना है, इसे पकाना नहीं है और इसे ढक के दस मिनट तक छोड़ देंगे। और यहाँ पे दस मिनट हो गया, आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कितना परफेक्ट आया है, कलर भी एकदम परफेक्ट है। तो चलिए हम इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो ये लीजिए हमारा बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अमेजिंग कढ़ाई पनीर बन के तैयार है। साथ ही में कढ़ाई पनीर मसाला भी मैंने बनाने का तरीका बता दिया है, जिससे कि आपकी कढ़ाई पनीर हर बार एकदम परफेक्ट बनेगी और मिनटों में बन जाएगी, क्योंकि इसमें कोई ताम झाम भी नहीं है, बहुत ईजिली बन के तैयार हो जाता है। थोड़ा सा हम ऊपर से बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और आप इसे रोटी, चावल, नान, तंदूरी रोटी किसी के साथ भी खाइए, आप सभी को बहुत पसंद आएगा। तो आप इस कढ़ाई पनीर को बनाइए और recipe ट्राई करने के बाद कैसी लगी Comment करके बताना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं एक ऐसे सिंपल और बहुत ही डिलीशियस recipe के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।